हेलो फ्रेंड्स तो आज हम मेथी के पत्ते से बनाएँगे एक बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और यमी सा snacks. तो उसके लिए यहाँ पे ले लिए हैं मेथी के पत्ते और उसे हम अच्छी तरह से पहले साफ़ कर लेंगे और फिर तीन से चार बार पानी से धो के और फिर उसे बारीक बारीक काट लेंगे। मेथी के पत्तों में डंठल नहीं होनी चाहिए, सिर्फ आप पत्तियाँ जो हैं वो अच्छी तरह से तोड़ लें और साफ़ कर लें और इस तरह से सारी मेथी हम काट लेंगे। उसके बाद यहाँ पे एक पैन ले लिया है, उसे गर्म करेंगे और उसमें हम डाल देंगे देसी घी। देसी घी बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे, आधा चम्मच देसी घी बस इसमें हमें डालनी है। अगर आप चाहें तो आप इसकी जगह ऑयल भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने तो देसी घी ली है और उसे पैन में हम डाल देंगे। उसके बाद जो मेथी काट के रखा था वो हम इसमें डाल देंगे और यहाँ पे हम गैस की फ्लेम को एकदम लो पे रखेंगे और फिर मेथी को हमें पका लेना है। इतना पकाना है कि इसका पानी जो है वो अच्छी तरह से सूख जाए। मेथी को हमें ओवर कुक नहीं करना है, सिर्फ दो से तीन मिनट में ही आप देखेंगे कि मेथी जो है वो पक जाएगी। और यहाँ पे फिर हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसे हम पूरी तरह से ठंडा होने के लिए रखेंगे। उसके बाद यहाँ पे मैंने ले लिया है एक बर्तन, फिर उसमें हम ले लेंगे एक कप गेहूँ का आटा। तो यहाँ पे हम snacks गेहूँ के आटे से बनाएंगे। फिर उसमें हम डाल देंगे आधा कप सूजी, फिर नमक डालना है और ऊपर से हम डाल देंगे लाल मिर्च का पाउडर, थोड़ा सा हम इसमें हल्दी भी डालेंगे। अजवाइन ले ली है और उसे हाथों से इस तरह से हम क्रश करके डालेंगे। थोड़ा सा इसमें गरम मसाला भी आप ऐड कर दें। और यहाँ पे मैंने ले लिया है लगभग दो चम्मच ऑयल, वो भी इसमें डालेंगे। और मेथी जब पूरी तरह से ठंडी हो जाएगी तो मेथी भी हम इसमें ऐड कर देंगे। फिर हमें इसे हाथों से अच्छी तरह से मिला लेना है। इस तरह से मिलाएं ताकि सारी चीज़ें जो हैं वो एकदम बढ़िया से मिल जाएं। और इसमें जो हमने ऑयल डाला है ना, वो देसी घी डाला है उसे गर्म करके, क्योंकि उससे जब आप मोयन डालते हैं ना तो उससे snacks जो है वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। तो आप कोशिश करें कि इसमें देसी घी का ही यूज़ करें। फिर इसमें हम डाल देंगे पानी और थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए हम इसका डो तैयार करेंगे। और जो आटा हम गूंदेंगे वो थोड़ा हार्ड होना चाहिए, हमें सॉफ्ट आटा नहीं गूंदना है। इसके लिए आप बहुत ही थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के और इसको गूंदे, एक साथ बहुत ज़्यादा पानी इसमें ना डालें। और ये देखिए इस तरह से हमारा आटा जो है वो एकदम रेडी हो गया है। और आप देख सकते हैं कि एकदम हार्ड आटा गूंदना है, तो इस तरह से आप गूंदे, सॉफ्ट आटा आप बिल्कुल भी ना गूंदे, नहीं snacks अच्छे नहीं बनेंगे। अब इसे हम ढक करके लगभग 10 मिनट के लिए साइड में रख देंगे और तब तक हम ऑयल गर्म कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई ले ली है और उसमें हम डाल देंगे ऑयल। पहले हम ऑयल को हाई फ्लेम पे गर्म करेंगे, उसके बाद हम गैस की फ्लेम को लो पे कर देंगे। और अब यहाँ पे हमारा आटा भी एकदम तैयार हो चुका है snacks बनाने के लिए। तो इसे एक बार हाथों से हम और गूंद लेंगे, इससे ये थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएगा और फिर snacks बनाना ईजी रहेगा। तो अब हम इसकी लोई बना लेते हैं। तो इसे इस तरह से रोल कर लें और फिर चाकू की हेल्प से आप इसमें लोई काट लें। तो एक बार आप इसे ज़रूर से ट्राई करिएगा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में और बनाना तो इजी है ही है। इसे आप स्टोर करके भी काफ़ी दिन के लिए रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं हो सकता। इसे आप चाय के साथ भी लीजिए, आप जब भी खाएंगे ना बहुत ही टेस्टी लगेगा।
और इसकी लोई हम काट लेंगे और इसके बाद हम इसे पतला पतला बेल लेंगे। तो इसे एकदम पतला बेल लेना है। यहाँ पर हम namakpare बना रहे हैं। अगर आप चाहें तो आप इसे कोई सा भी शेप दे सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है कटर और कटर की हेल्प से हम इसे काट लेंगे। तो namakpare जैसे बनते हैं वैसे ही पतला पतला हम इसे काटेंगे। अगर आपके पास कटर नहीं है तो आप चाहें तो इसे चाकू की हेल्प से भी काट सकते हैं, या अगर आप इसे कोई और शेप देना चाहते हैं तो आप उस तरह से भी काट सकते हैं। और यहाँ पे हम इस तरह से काटेंगे। तो फ्रेंड्स, एक बार आप इसे घर पे ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में। आप इसे बच्चों को भी दे सकते हैं, उन्हें भी बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा और बड़ों को तो आएगा ही। और ये देखिए, इस तरह से हम एकदम पतला पतला नमकपारा काट लेंगे। ये देखिए, और क्योंकि इसमें मेथी डली हुई है ना, तो इसे और भी ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो एक बार आप ज़रूर से ट्राई करिएगा। अब हम इसे चाकू की हेल्प से निकाल लेंगे और ऑयल अब हमारा गर्म हो चुका है। तो इस तरह से पहले हाथों से आप अलग कर लें, क्योंकि ये एक साथ चिपका हुआ रहता है। तो ऑयल गर्म हो गया है, अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके इसे डाल देंगे और एक साथ ना सारा एक साथ फ्राई नहीं करेंगे, थोड़ा-थोड़ा डालते हुए हमें फ्राई कर लेना है। तो पहले गैस की फ्लेम को हाई पे रखा था, फिर उसे हम लो कर देंगे और इसे डालने के बाद पाँच मिनट तक लगभग हम लो फ्लेम पे पहले पकाएंगे। उसके बाद हम गैस की फ्लेम को मीडियम पे कर देंगे और फिर इस तरह से हम अपने सारे snacks जो हैं उसे फ्राई कर लेंगे। और इस तरह से हम अपने बचे हुए आटे का भी सारा snacks बना लेंगे। तो आपको मेरी वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अगर वीडियो पसंद आई हो तो like ज़रूर करिएगा और मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि मेरी कोई भी वीडियो आती है तो वो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। और भी बहुत सारी यमी और टेस्टी रेसिपीज़ आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगी, तो आप वहां से जाकर देख सकते हैं। और ये देखिए, ये हमारा snacks एकदम तैयार है और इसका कलर भी बहुत ही बढ़िया आया है। तो आप आटे से इसे बना कर देखिए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। न-, मैदे से बना हुआ नमकपारा तो आप ज़्यादा नहीं खा सकते, लेकिन आप आटे का बना हुआ है तो इसे आप खा सकते हैं। और ये देखिए, एकदम क्रिस्पी और एकदम कुरकुरा है। तो इसे आप तोड़कर भी देखेंगे ना तो एकदम ये क्रिस्पी रहेगा। ये देखिए इस तरह से। तो ये हमारे snacks बनकर अब तैयार हो गया है और इसके साथ में अब हम बना लेंगे चाय। तो गर्मा गर्म चाय के साथ में आप इसे सर्व करें। और आपने देखा इसको बनाना भी बहुत ही आसान है। अगर आप चाहें तो आप हरी मेथी की जगह इसमें कसूरी मेथी भी ऐड कर सकते हैं, उससे भी इसका टेस्ट और भी ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। और इस तरह से हमारा चाय और हमारा ये snacks बनकर तैयार है। तो बने रहिए मेरे चैनल पे नई नई रेसिपीज़ देखने के लिए। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक अपना बहुत सारा ध्यान रखिएगा। Take care.